Hello friends, welcome back to my channel smile openly with doctor Poonam. आज का जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। उस अगर बहुत सारे लोग कैप लगवाते हैं लेकिन उनको नॉलेज वो जानना चाहते हैं कि कौन सी कैप लगवानी चाहिए और कैप लगाने में कितना खर्चा होता है। तो आज का मेरा टॉपिक इसी बात पे है कि कैप लगाने में कितना खर्च हो सकता है, कितने रुपए लगते हैं, कितने पैसे लगते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अगर आप मेरे साथ मेरे से कंसल्ट करना चाहते हो अपने दांतों से रिलेटेड, अपनी कोई प्रॉब्लम से रिलेटेड, तो आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो, मेरी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। अब शुरू करते हैं आज के टॉपिक के बारे में कि कैप लगाने में कितना खर्चा होता है। बेसिकली सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि कैप कितने types की होती है। जो कैप्स होती है वो अलग-अलग types की होती हैं, जैसे कि मेटल कैप हो गई, सिरेमिक हो गई, फुल सिरेमिक हो गई, zirconia हो गई, उनमें भी अलग-अलग डिज़ाइंस होती है, आइवोक्लर डिज़ाइन होती है और इस टाइप से मतलब कुछ लोग एक्रेलिक की कैप भी लगाते हैं। तो अलग-अलग types की जो कैप होती है उनकी जो प्राइस होती है, उनका जो खर्चा होता है वो भी अलग-अलग types का अलग-अलग होता है। कैप्स लगाने का जो खर्च है वो सिर्फ types पे ही डिपेंड नहीं करता, बल्कि इस बात पे भी डिपेंड करता है कि आप कौन से सिटी से बिलोंग करते हो, कौन से कंट्री से बिलोंग करते हो और कौन से विलेज से बिलोंग करते हो। ये भी एक इम्पॉर्टेंट थिंग होती है कैप के खर्च से रिलेटेड। अब चलिए जानते हैं कि कौन-कौन सी कैप होती है और उनके कितना खर्चा लग सकता है उनमें। सबसे पहले बात करते हैं मेटल की कैप। जो मेटल की कैप होती है उसको कुछ लोग होते हैं वो चांदी की कैप भी बोलते हैं, चांदी के कलर की कैप भी बोलते हैं। जनरली वो दिखने में सिल्वर कलर की होती है बट वो चांदी की होती नहीं है। मेटल की जो कैप लगाने का खर्च है वो लगभग एक हज़ार रुपये से लेके ढाई हज़ार रुपये तक का खर्च हो सकता है। वो भी डिपेंड करता है कि आप कौन सी जगह से बिलोंग करते हो। नॉर्मली कैप है वो कुछ क्लिनिक्स में हज़ार रुपये में भी लगा देते हैं मेटल की जो कैप है। कुछ लोग कहीं कहीं पंद्रह सौ रुपये की भी प्राइस होती है उसकी और कहीं कुछ क्लिनिक्स में दो हज़ार या ढाई हज़ार की रेट भी ली जाती है, क्योंकि ये डिपेंड करता है उनके सिटी या विलेज से। नेक्स्ट है PFM cap, यानी कि porcelain fused metal cap. इसको मेटल सिरेमिक कैप भी बोला जाता है। ये जो कैप होती है उसकी रेट स्टार्टिंग जो प्राइस होती है वो पंद्रह सौ से होती है स्टार्ट। पंद्रह सौ से लेके पाँच हज़ार के बीच में इसको लगाया जाता है। ये अलग-अलग इसकी थिकनेस पे भी डिपेंड करते हैं, इसकी जो रेट होती है वो, और जो लेब्स होती है उन पे भी डिपेंड करते हैं कि कौन सी लेब में कितने मतलब कित प्राइस में लगाई जाती है। साथ ही इसमें कुछ डिज़ाइंस होती है, जैसे आइवोक्ले डिज़ाइन कर देते हैं, कुछ कुछ इसकी थिकनेस बढ़ा देते हैं, जो सिरेमिक की या porcelain की जो थिकनेस होती है उसको भी इंक्रीज़ करके इसकी जो क्वालिटी है वो इंक्रीज़ कर देते हैं। तो इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस होती है वो होती है पंद्रह सौ, और लेकिन ये अलग अलग क्लिनिक्स के अकॉर्डिंग या अलग अलग लेब से जो ये रेडी होती है, तैयार होती है, उसमें इसका लगभग खर्च आ जाता है पंद्रह सौ से लेके पाँच हज़ार के बीच का। अब है इसके अलावा जो केप होती है वो आती है है zirconia की केप। zirconia की जो केप होती है वो केप्स में सबसे बेस्ट मानी जाती है और ये जो केप होती है वो मेटल फ्री होती है। ये एकदम दिखने में इसकी जो क्वालिटी होती है वो एकदम फाइन क्वालिटी होती है इसकी। साथ ही ये लॉन्ग टर्म मतलब काफ़ी लंबे समय तक चलने वाली केप होती है। इसकी जो प्राइस होती है वो पाँच हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार तक की आ, मतलब पंद्रह हज़ार तक की रेंज में होती है। तो बहुत सारे लोग होते हैं वो zirconia लगाना पसंद करते हैं। तो ये होगी कैप्स की रेट। इसके अलावा कुछ लोग gold कैप भी आती है। जो gold की कैप होती है वो बहुत सारे लोग लगवाना पसंद करते हैं, लेकिन उसकी जो प्राइस होती है वो डिपेंड करती है कि gold का क्या भाव चल रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग ही इसको प्रिपेयर किया जाता है। तो ये है केप लगाने में क्या खर्चा पड़ता है और कौन सी केप में कितना प्राइस, कौन सी केप कितने प्राइस की है। तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। Thank you.